आज मैंने बनाई है एक ऐसी सब्ज़ी जो शायद आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि इसकी सब्ज़ी भी बन सकती है। लेकिन यकीन मानिए फ्रेंड्स, मैं गारंटी लेती हूँ, अगर आपने एक बार इसे बना लिया ना तो आप बार बार इसे बनाएँगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु। आइए वीडियो में फटाफट से देख लेते हैं कि मैंने ये टेस्टी वाली सब्ज़ी किस चीज़ से बनाई है। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए है तरबूज के छिलके। हाँ जी, ये तरबूज के छिलकों की सब्ज़ी है, बहुत लाजवाब बनती है। अच्छी तरह से मैंने तरबूज को धो लिया है और फिर तरबूज को हम लोगों ने खा लिया था और जो उसके छिलके बच गए ना, उसका यूज़ मैं कर रही हूँ। जो उसका हल्का हल्का सा रेड वाला हिस्सा रह जाता है ना, उसको आपने क्या करना है, निकाल देना है। नहीं तो क्या होगा, आपकी सब्ज़ी में मीठा मीठापन आ जाएगा। तो बस ये जो हल्का सा रेडिश दिख रही है ना तरबूज आपको, इस तरह से इसके पीसेस निकाल दीजिए, जैसे कि मैं वीडियो में निकाल रही हूँ। तो इसी तरह से सारे तरबूज को मैं अच्छी तरह से साफ़ कर लूँगी। मैंने उसको अच्छी तरह से वॉश कर लिया था। ये देखिए, सारे छिलके मैंने अच्छी तरह से तैयार कर लिए हैं और जो ये रेड रेड हिस्सा है ना, इसको निकाल के हम अलग कर देंगे, क्योंकि तरबूज खाने के बाद भी थोड़ा बहुत रेड रेड हिस्सा जो होता है ना, उसका तरबूज वो लगा रह जाता है। तो सभी तरबूज को मैंने रेडी कर लिया है। अब आपने क्या करना है कि इसके छोटे छोटे पीसेस कट कर लीजिए। आप भी सोच रहे होंगे कि ये क्या बना रही है, लेकिन यकीन मानिए जब आप इसको बनाएँगे ना, तब आपको पता लगेगा कि कितनी टेस्टी ये सब्ज़ी बनती है। और हाँ फ्रेंड्स, एक बहुत ज़रूरी बात, प्लीज़ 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 जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो जल्दी जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक बेल आइकन आता है उसको ज़रूर हिट कर दिया करिए, ताकि जो भी वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँ ना, उसका नोटिफिकेशन आपके पास फ़ौरन आ जाए। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप लाइक के बटन को हिट कर सकते हैं, नहीं अच्छी लग रही है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। और जो लोग फेसबुक पर मेरे पेज को देख रहे हैं ना, वो मेरे फेसबुक वाले पेज को ज़रूर ज़रूर से फॉलो कर लें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते जाएँ। तो सारे तरबूज के छिलके आपको दिख रहा होगा, मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं। अब आपने क्या करना है, इसको डाल दीजिए कुकर में, थोड़ा सा डाल दीजिए इसमें नमक और बहुत थोड़ा सा डाल दीजिए पानी, क्योंकि तरबूज में बहुत ज़्यादा पानी होता है, इसलिए बहुत ज़्यादा पानी आपको डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसको गैस पर रख दीजिए और सिर्फ एक सीटी लगाइए इसको तेज़ आंच पे और फिर गैस को बंद कर दीजिए। जब तक तरबूज के छिलकों में सीटी आ रही है तब तक हम बना लेते हैं एक मसाला। एक बाउल में मैंने लिया है हाफ टी स्पून पिसी हुई धनिया, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून लिए मैंने पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी लिए हल्दी, और इन सबको पानी डाल के आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। उससे क्या होता है फ्रेंड्स, जो मसाले होते हैं ना बहुत अच्छी तरह से फूल जाते हैं और वो तेल में जब हम उन्हें डालते हैं ना तो वो बिल्कुल भी जलते नहीं और बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। साथ में मैंने एक टेबल स्पून भर के इसमें डाल दिया है अदरक लहसुन को कूट कर मिक्स कर दिया है। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। इस तरह से आप मसाला बनाइए, देखिएगा बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा सब्जी में। तो तरबूज के छिलके बहुत अच्छी तरह से गल गए हैं। अब उनको बिल्कुल ठंडा कर लीजिए और तरबूज के छिलके जब ठंडे हो जाए ना तो उनको अच्छी तरह से हाथ से आप दबा दबा के निचोड़ लीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी इनके अंदर होता है। ये देखिए कितना सारा पानी निकला है। ये करीब एक किलो का तरबूज था जिसके मैंने यहाँ पर छिलके यूज़ किए हैं। तो सारे तरबूज के छिलकों को मैंने अच्छी तरह से दबा दबा के निचोड़ लिया है। बस अब बारी आती है इसमें बढ़िया सा तड़का लगाने की। गैस पे रखी है कढ़ाई, उसमें आप डाल दीजिए मस्टर्ड ऑयल।
और जब अच्छी तरह से तेल गर्म हो जाए ना तो उसमें डाल दीजिए जीरा। ये मस्टर्ड ऑयल में बहुत अच्छी बनती है, लेकिन अगर आप मस्टर्ड ऑयल नहीं खाते हैं तो आप जो भी ऑयल खाते हैं ना उसका यूज़ कर सकते हैं। साथ में मैंने डाल दिया है इसमें दो बड़े साइज़ के प्याज लिए थे, उनको मैंने बारीक बारीक कट करके डाल दिया है। ये आपकी चॉइस है, आप चाहे तो काट के डाल सकते हैं, पीस के भी डाल सकते हैं या चॉप करके भी डाल सकते हैं। चार पाँच दाने आप इसमें डाल दीजिए चीनी के। ये एक ट्रिक होती है प्याज को जल्दी भूनने की, जिससे प्याज बहुत जल्दी कैरमलाइज हो जाता है और बहुत अच्छी तरीके से भुन जाता है। आपकी सब्जी में आप बिल्कुल भी घबराइए नहीं, मीठापन नहीं आएगा। बस तीन चार दाने आप में डालने हैं चीनी के और अच्छी तरह से हाई फ्लेम पर प्याज को आप भून लीजिए। मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि प्याज को जब भी भूनना है उसे आप हाई फ्लेम पर ही भूनिए, नहीं तो क्या होगा, मीडियम फ्लेम पे अगर आप भूनेंगे तो प्याज आपका जो है बिल्कुल गल जाएगा, भुनेगा नहीं। जब प्याज आपका हल्का हल्का सा ब्राउन हो जाए ना, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, तो उसमें डाल दीजिए आप ये मसाला जो आपने बनाकर भिगो के रखा हुआ था। तरबूज बहुत फ़ायदेमंद होता है, गर्मी में हमें ज़रूर खाना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी होता है, लेकिन इसके छिलकों की भी सब्ज़ी बन सकती है, ये आप वीडियो में देखते जाइए। और जब आप बनाएँगे ना तब आपको पता लगेगा कि ये तो इतनी टेस्टी बनती है। बस इसमें साथ में डाल दीजिए थोड़ा सा नमक, क्योंकि हमने छिलकों में भी नमक डाला था। और फिर देखिए बढ़िया से मसाले को आप भून लीजिए। मसाला भूनते समय गैस की आंच को आप धीमा कर दीजिएगा। तो बढ़िया तरीके से जो तेल है ना वो मसाले से छूट चुका है। अब हमने डाल देने हैं उसमें अपने ये तरबूज के छिलके। ये सब्जी मेरी नानी बनाती थी जब हम गर्मियों की छुट्टियों में अपने नानी के घर जाते थे ना पहले, तो हमारी नानी ये सब्जी बनाती थी, इतनी टेस्टी बनाती थी ना कि हमें उनके हाथ की ही ये सब्जी पसंद आती थी। और जब मम्मी बनाती थी ना घर में तो हमें वो स्वाद नहीं आता था। होता है ना नानी दादी के हाथ का अपना ही स्वाद होता है। तो अच्छी तरह से सारी सब्जी को आप मिक्स कर लीजिए और फिर आप डाल दीजिए इसमें एक टेबल स्पून भर के बेसन। मैंने यहाँ पर बिल्कुल कच्चे बेसन का यूज़ किया है। बेसन को बिल्कुल भी भूनना नहीं है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ जो कच्चा बेसन होता है ना आप उसको डाल दीजिए और अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। दो तीन मिनट तक इसको भून लीजिए धीमी आंच पर। फिर गैस की आंच को धीमा करके इसको ढक दीजिए पाँच मिनट के लिए। बीच बीच में चला ज़रूर दीजिएगा ताकि आपकी सब्जी जो है ना वो नीचे से लगे नहीं। छिलके बॉयल हैं यानी उबले हुए हैं, इसलिए इनको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। बस ये दिख रहा होगा आपको वीडियो में कि ये सब्जी बिल्कुल बन के हो गई है रेडी। हल्का सा इसे एक दो मिनट तक भून लीजिए ताकि बढ़िया सा तेल सब्जी का छूट जाए। और उसके बाद लास्ट में इसमें आमचूर पाउडर आप जरूर डालिएगा। अगर आमचूर पाउडर नहीं है तो आप आधा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। साथ में डाल दीजिए ढेर सारी धनिया। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। शायद आपने पहले कभी भी नहीं बनाई होगी ये सब्जी। एक बार मेरे कहने पर आप इसे बना के देखिएगा, मैं गारंटी लेती हूँ ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो देखा, तरबूज के छिलकों से भी सब्जी बन सकती है, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी वाली। तो सब्जी बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। आप इसे गर्मा गर्म परोठों के साथ या रोटी के साथ खाएं तो ये बहुत मज़ेदार लगती है, लेकिन परोठों के साथ में ये बहुत टेस्टी लगती है। आप अपने घर में जब भी तरबूज आए ना, आप उसके छिलकों को संभाल के रख लीजिए और फटाफट से उसकी सब्जी बनाकर देखिए, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। और जिसको भी आप खिलाएंगे ना तो कोई भी यकीन नहीं करेगा कि ये सब्जी तरबूज के छिलकों से बनी है। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि किसने ये तरबूज के छिलकों की सब्जी खाई है या बनाई है। जल्दी मिलूंगी मैं आपसे ऐसी ही नई नई वीडियोस के साथ में। Bye bye, take care.